नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। तो आज हम बात करेंगे भारत दुर्दशा, जो कि भारतेंदु हरिश्चंद्र द्वारा लिखा गया नाटक है। इसमें हम बात करेंगे, देखेंगे कि इस नाटक में क्या बात कही गई है, किस प्रकार से इस नाटक को जो कि हमारे पाठ्यक्रम में शामिल है, कितना महत्वपूर्ण है, क्या इसमें बताया गया है, क्या इसका सार है, ये हम पूरा देखेंगे। इससे पहले देखते हैं कि भारतेंदु हरिश्चंद्र का जन्म 1850 में हुआ था और 1850 से लेकर 1900 तक का काल भारतेंदु हरिश्चंद्र काल नाम से, भारतेंदु काल नाम से जाना जाता है। तो हम देख सकते हैं भारतेंदु काफ़ी जो है महत्वपूर्ण व्यक्तित्व थे। जैसा कि आप जानते हैं अठारह सौ सत्तावन में क्रांति हुई थी, उस समय भारत गुलाम था, फिर बाद में कांग्रेस की स्थापना हुई। तो ऐसे समय में जब देश गुलाम था तो जो है राजनीतिक स्वतंत्रता, सामाजिक सांस्कृतिक स्वतंत्रता, सांस्कृतिक उत्थान, इसके लिए भारतेंदु जी ने कई प्रकार से कार्य किया, साहित्यिक रूप से भी कार्य किया और वैसे भी वो सक्रिय थे। और साहित्यिक रूप में ये जो नाटक लिखा गया है यह भी उसकी एक कड़ी है। इस नाटक को लेकर आक्षेप लगता है कि इसमें जो है अंग्रेज़ों की, ब्रिटिश हुकूमत की तारीफ़ की गई है, परंतु हमें समझना होगा कि भारतेंदु की ही एक रचना कवि वचन सुधा, जो कि अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ काफ़ी आक्रामक थी, काफ़ी उसमें उन पर कटाक्ष किया गया था, तो उसे बैन कर दिया गया था, उस पर प्रतिबंध लगा दिया गया था। तो भारत दुर्दशा की जो भाषा है उसे इस प्रकार रखा गया है कि इस ये किसी भी प्रकार के प्रतिबंध से बच सके। कई जगहों पर यहाँ इसमें जो है अंग्रेज़ों की तारीफ़ की गई है। जो विक्टोरिया महारानी है उसे राज राजेश्वरी नाम से पुकारा गया है। कई जगह प्रसंग आता है कि अंग्रेज़ों का राज पाकर भी नहीं सुधरे तो कब सुधरोगे। लेकिन जो अंदर ही अंदर जो मर्म है वह यह है कि भारत सोए हुए भारत को, जिसका गौरव काफ़ी वैभवशाली रहा है, जिसका इतिहास, जिस भारत देश का इतिहास काफ़ी गौरवशाली रहा है, उसके सोए हुए पुरुषार्थ को जगाना ही इस नाटक का उद्देश्य है। तो चलिए हम बात करते हैं अब इस नाटक की। इस नाटक में कुल छः अंक हैं। तो पहला चरण का हम सार देखते हैं किस प्रकार से। तो पहले चरण में आरंभ में मंगलाचरण है, इसमें हम देखते हैं। हाँ, तो प्रथम अंक आरंभ में मंगलाचरण है। मंगलाचरण का तात्पर्य होता है कि भगवान की स्तुति करना, कि मैं जो भी रचना कार्य कर रहा हूँ या जो भी कर रहा हूँ तो उसमें मंगलाचरण एक तरह से उसका शुरुआत करना, उसकी जो हम बोलते हैं मकान बनाते हैं तो मुहूर्त करते हैं, ऐसे ही मंगलाचरण करना। अब इसमें सतयुग की स्थापना तथा म्लेच्छों के संहार के लिए कृष्ण के कल्कि अवतार के बारे में या फिर उनसे जो है बात करते हैं कि कृष्ण के जो कल्कि अवतार हैं, ये दसवें अवतार हैं कृष्ण के, कि मलेच्छों का संहार और सतयुग की स्थापना करने के लिए इनकी स्तुति ये करते हैं। अब इस नाटक की, इस नाटक के इस अंक की बात करें तो इसमें सिर्फ एक ही पात्र है, योगी, जिसका नाम है। और जो भारत की जो दुर्दशा हुई है इस वक्त, मतलब 1850 से 1900 तक के काल के बीच में जो भारतीय काल थी, जो पैसा विदेश में चला जा रहा था, ड्रेन ऑफ वेल्थ की थ्योरी जो दादा भाई नौरोजी ने दी थी, तो इस तरीके से जो, जो भी कुछ कारण थे भारत की दुर्दशा के, उन कारणों को बताया जाता है। इसमें युधिष्ठिर से लेके कृष्ण और बुद्ध आदि महापुरुषों को याद करके अतीत की गौरव गाथा बताई जाती है। यह गौरव गाथा बताई जाती है ताकि यह समझाया जा सके कि प्राचीन में हम कितने गौरवशाली थे, हमारा इतिहास कितना गौरवशाली था और आज स्थिति क्या से क्या हो गई है। अब इसी में ही प्रसंग के रूप में एक जो है इन्होंने बात बोली है, रोवहु सब मिलके आवहु भारत भाई, हा हा भारत दुर्दशा ना देखी जाई। इसके बाद में ये बताते हैं कि किस तरह से भारत का धन जो ब्रिटिश हुकूमत है इसके तहत विदेश में जा रहा है, सबके ऊपर टिक्कस की आफत आई, यह बात भी बताते हैं। टिक्कस का मतलब होता है टैक्स, तो टैक्स की आफत किस तरीके से आई है, जो जीवन की महत्वपूर्ण वस्तुएँ हैं उन पर भी किस प्रकार से टैक्स लगाया जा रहा है, विदेशी वस्त्र भारत में आ रहा है और भारत का जो कच्चा माल है इसे किसी भी तरीके से जो है उत्पादक कार्यों में या फिर उस जो कच्चा माल है, कपास है, उसको वस्त्र में बदलने नहीं दिया जा रहा है और जो आयात हो रहा है, आयात बिल्कुल स्वतंत्र आयात हो रहा है, उस पर किसी भी प्रकार का टैक्स नहीं है और निर्यात को तरह तरीके से हतोत्साहित किया जा रहा है। तो यहाँ पे ये पहला अंक है और इसमें भारत दुर्दशा का कारण बताया गया है। अब इसके बाद में ही दूसरा अंक स्टार्ट होता है, दूसरे अंक की शुरुआत होती है। अब जहाँ पहले अंक में सिर्फ योगी नामक एक किरदार था, इस अंक में भारत, निर्लज्जता व आशा नामक तीन प्रतीकात्मक पात्र हैं। अब ये प्रतीकात्मक क्यों हैं? क्योंकि निर्लज्जता का जिस प्रकार से जो अर्थ होता है, जो हम समझते हैं कि निर्लज्जता का क्या मतलब होता है, आशा क्या होती है, आशा मतलब जो होप होती है, तो ये जो किरदार हैं ये इन्हीं चीज़ों को प्रतीक रूप में धारण करते हैं, इन्हीं चीज़ों को ये अक्षरशः धारण करते हैं। यदि हम आशा की बात करें तो आशा का मतलब आशा से ही है। अब नायक भारत शमशान में जाकर भारत के वैभव को नष्ट होता देख देख रहा है कि हम अतीत में कैसे थे, हम वर्तमान में कैसे हो गए हैं। और जैसा कि हमने पहले डिस्कस किया था, अंग्रेज़ों के प्रति इसमें थोड़ा सा जो है सॉफ्ट कॉर्नर दिखाया गया है तो वो महारानी विक्टोरिया से उम्मीद करता है भारत नामक व्यक्तित्व नायक कि हे महारानी विक्टोरिया, इस पतित होते देश को आप बचाइए। वह ये भी बताता है कि जो 20 करोड़ लोग हैं, उस समय भारत की आबादी 20 करोड़ के लगभग थी तो कि 20 करोड़ लोग किस तरह राजरानी, राजराजेश्वरी विक्टोरिया के काल में अनाथ हो गए हैं। अब ऐसा सब सोच के, इतना दुख करके भारत जो कि इस नाटक का नायक है, वह मूर्छित हो जाता है और निर्लज्जता व आशा जो कि दो पात्र हैं, जो प्रतीकात्मक पात्र हैं, वह उसके पास आ जाते हैं। अब इतना होने के बाद में जब भारत मूर्छित हो जाता है तो तीसरा अंक की यहाँ पर नाटक में शुरुआत होती है। अब इसमें दो अन्य पात्रों का इंट्रोडक्शन होता है, उनका प्रवेश इस समय नाटक में होता है, जिनमें से एक जो उपनायक है वो है भारत दुर्देव। ये उपनायक, इसको हम बोल सकते हैं कि एक तरह से खलनायक है। ये जो विलेन होता है आजकल मूवी में, इस टाइप से ये खलनायक है। और एक है सत्यानाश फौजदार। अब जैसा कि हमने देखा कि भारत महारानी विक्टोरिया से उम्मीद करता है कि देश के पतन को रोकेंगे, देश को उत्थान की तरफ बढ़ाएंगे, तो इस बात पर भारत दुर्देव भारत का मजाक उड़ाता है कि अभी भी यह खुद के, खुद पर आत्मनिर्भर ना होकर महारानी से उम्मीद करता है कि किस प्रकार से ये उसकी रक्षा करेंगी। और सत्यानाश फौजदार से भारत दुर्दैव जो कि खलनायक है, वो अब सत्यानाश फौजदार से कहता है, शैव शाक्त वैष्णव अनेक मत प्रगति चलाए, जाति अनेकन करी नीच अरु ऊंच बनाए। अब इसका मतलब है कि अनेक प्रकार के मत, अनेक प्रकार की जाति व्यवस्था आदि में जो भारत देश है ये खंडित है, बटा हुआ है और इसकी उन्नति के सारे मार्ग अवरुद्ध हो चुके हैं। यह पूरा समाज ही बट चुका है। इसी प्रकार से बताता है कि किस प्रकार से धर्म, अस्पृश्यता, संतोष। अब यहाँ संतोष का मतलब है कि किसी भी व्यक्ति को कम प्राप्त होता है तो वह उसी में संतोष कर लेता है और आगे उन्नति नहीं कर पाता। तो विज्ञान का जो मूल आधार है वो असंतोष है कि हमें किसी चीज़ के प्रति जिज्ञासा होती है, हम उससे संतुष्ट नहीं होते और ज़्यादा से ज़्यादा जानने की कोशिश करते हैं। परंतु भारत में ये जो तत्व है ये संतोष में बदल गया है। हर व्यक्ति को संतोष है कि जो है वह सही है, तो इससे एक अकर्मण्यता की स्थिति पैदा हो गई है। तो ये धर्म, अस्पृश्यता, अकर्मण्यता आदि जो अवगुण हैं, इनकी और भी भारत दुर्दैव ध्यान दिलाता है और सत्यानाश फौजदार से कहता है कि इनका इस्तेमाल करिए और भारत को पतित या नीचे गिराइए। इसी तरह अपव्यय, अदालत, फैशन, सिफारिश जो उस समय काफ़ी महत्वपूर्ण थे। अंग्रेजी राज में अदालतें सिर्फ अंग्रेज़ों के लिए थी और भारतीयों के लिए उसमें न्याय प्राप्त करना बहुत ही खर्चीला और समय गंवाने वाला कार्य था, तो ये एक तरह से शोषण का प्रतीक थी। फैशन मतलब अंग्रेजी जो लाइफ स्टाइल है उसको फॉलो करना, उसको उसके पीछे भागना, उनका अनुसरण करना और भारत के अपने ही लोगों को, भारत के ही लोगों द्वारा अपने ही लोगों को हेय समझना, ये काफ़ी आम था। तो ये भी भारत का कहीं ना कहीं नुकसान करता था। इस तरह सिफारिश, ऐसे ही लोभ, फूट, भय, स्वार्थ, हट आदि भी कहीं ना कहीं भारत की दुर्दशा के कारण है। ये भारत दुर्दैव और सत्यानाश फौजदार आपस में चर्चा कर रहे हैं और इस प्रकार से बात कर रहे हैं। इसके बाद में चौथा अंक शुरू होता है। अब दोस्तों ये देखिए सिर्फ 25 पेज का नाटक है और इसमें जो मैसेज दिया गया है वो बहुत ही क्लियर है, समय के साथ साथ क्लियर होता जाएगा। तो इसमें छोटे-छोटे ही अंक हैं। अब चौथे अंक में जब भारत दुर्दैव और सत्यानाश फौजदार की बात चल रही है तो भारत दुर्दैव रोग, आलस्य, मदिरा व अंधकार आदि किरदार जो हैं, अब रोग का मतलब यहाँ रोग ही है, आलस्य मतलब जो अकर्मण्यता या आलस्य की स्थिति होती है, तो ये भी प्रतीकात्मक पात्र हैं। इन सबको संबोधित करते हुए इन सबको भारत दुर्दैव इन सबको बुलाता है एक एक करके कि रोग तुम जाओ और भारत की दुर्दशा कर दो, आलस्य तुम जाओ और लोगों में अकर्मण्यता का भाव फैला फैला दो, मदिरा जाएगी और मदिरा क्या करेगी कि लोगों को अपने जो कर्तव्य पथ से च्युत कर देगी, उन्हें उससे डिगा देगी और जो उन्हें एकदम बेहोश सा कर देगी, जैसे मदिरा पीने से कोई व्यक्ति अपने होशो हवास में नहीं रहता तो ऐसा। और अंधकार मतलब अज्ञानता के जो आवरण है उससे पूरे भारत को ढक देगी। अब यहाँ पे जो दो एक तरह से पद्य अंश आए हैं इसमें आलस्य के ऊपर कटाक्ष किया गया है, आलस्य नाम से व्यंग्य किया गया है कि दुनिया में हाथ पैर हिलाना नहीं अच्छा, मर जाना पे उठ के कहीं जाना नहीं अच्छा। तो भारतेंदु बोलते हैं कि भारतीयों की स्थिति तो ऐसी है कि वो हाथ पैर हिलाना भी उचित नहीं समझते, वो मर जाएंगे परंतु उठ के नहीं जाएंगे। इसी तरीके से एक प्रसंग आता है कि एक व्यक्ति को रात भर कुत्ता चाटता रहा, परंतु क्योंकि वह आलस्य में लीन था, आलस्य में एकदम लगा हुआ था, तो इसलिए उसने यह उचित नहीं समझा कि कुत्ते से जो चाट रहा है श्वान से बचने के लिए वह कहीं दूसरी जगह चला जाए, परंतु आलस्य में वह उसी जगह जैसी स्थिति में था वैसी ही स्थिति में रहा। इसी तरह मदिरा मदिरा का महत्व जो है बताने के लिए एक फिर से एक पद्य का इस्तेमाल किया गया है। मदवा पीले पागल, जीवन बीत्यो जात, बिन मधुसार जगत कुछ नाही मान हमारी बात। मतलब मदवा ही सब कुछ है, मदवा मदिरा ही सब कुछ है। प्राचीन काल में भी सोमरस का इस्तेमाल लोग करते थे और इस प्रकार से इसमें प्रसंग में बात की गई है। तो ये चारों किरदार हैं, इनको भारत दुर्दैव कहता है कि भारत की तुम दुर्दशा कर दो, भारत को अवनति के रास्ते पर धकेल दो और चारों को इसकी आज्ञा देता है। अब इसके बाद में पांचवा अंक शुरू होता है। तो पांचवें अंक में ये काफ़ी एक महत्वपूर्ण अंक है क्योंकि इसमें पहली बार जो व्यक्तिगत जो किरदार हैं वो हमारे सामने आते हैं, व्यक्ति सामने आते हैं। कुछ कई व्यक्ति हैं इसमें, जिसमें एक सभापति है, एक बंगाली है, एक महाराष्ट्री है, एक अखबार का एडिटर है, एक ये देखिए यहाँ पर एक कवि है और डिसलॉयल्टी नामक एक पात्र है। अब इन सबको, इन सब की एक मीटिंग हो रही होती है, ये सब बात कर रहे होते हैं कि किस प्रकार से जो देश में जो मदिरा, आलस्य आदि भारत दुर्दैव जैसे लोग जो खलनायक हैं, ये भारत की दुर्दशा करना चाहते हैं, तो इससे बचने के लिए किस प्रकार से कोई रास्ता निकालें, इसके बारे में इन लोगों ने कोशिश की है कि चर्चा हो। इन किरदारों में दोस्तों यहाँ पे एक मेरे से छूट गया था कि दो देशी व्यक्ति भी इसमें हैं। दो देशी मतलब दो लोग हैं जो देसी लोग होते हैं ना, जैसे तो पहला देशी और दूसरा देशी, ऐसे दो लोग हैं। तो तत्कालीन समाज के बुद्धिजीवी वर्ग की स्थिति को दिखाना चाहते हैं कि एक तो क्षेत्रवादी इसमें रुख सामने आएगा कि बंगाली और महाराष्ट्री, ऐसे ही अखबार के एडिटर मतलब अखबार के लोग कितना जागरूक थे और किस प्रकार से व्यवहार करते थे, कवियों का उस समय क्या रुख था यह पता लगेगा, और लोगों का क्या रुख था। और डिसलॉयल्टी, डिसलॉयल्टी एक सरकार का पात्र है, यानी इसको आप एक पुलिस वाले की तरह समझ सकते हैं। तो ये है। अब देश को भारत दुर्दैव से बचाने की चर्चा चल रही है, तो इस चर्चा के दौरान इनकी सभा हो रही होती है जिसका एक सभापति होता है। तो इस चर्चा के दौरान कवि बोलता है कि जब मोहम्मद शाह रंगीला ने, रंगीला मतलब यहाँ पर भारत में पहले मुग़लों के समय में एक आक्रमण हुआ था और नादिर शाह द्वारा वह आक्रमण किया गया था। तो उस समय ऐसा किया गया था कि जो सीमा है जहाँ से युद्ध होगा वहाँ पे सीमा पे कनाते लगा दी गई, मतलब जो है एक तरह से पर्दे लगा दिए गए एक जगह पे सीमा पे, और फिर वहाँ से जैसे ही दुश्मन आएंगे तो आदमी लोग उस पर्दे के पीछे भारत की तरफ लोग जो हैं स्त्री के वेश में और चूड़ियाँ पहनकर बैठ गए, और जैसे ही दुश्मन आएगा तो ऐसे बोल दिया, उन्हें चूड़ियाँ दिखाकर चूड़ियाँ खनकाकर ऐसे बोल दिया जाएगा, मुए इधर मत आओ, इधर जनाने हैं, मतलब इधर औरतें हैं, इधर मत आओ। तो देखिए दोस्तों किस प्रकार का ये बचकाना उपाय बताते हैं। मतलब साफ है कि कोई भी भारत देश को बचाने के लिए बिल्कुल भी सीरियस नहीं है और ऐसे घटिया घटिया उपाय बताते नज़र आते हैं कि जिसका कोई अर्थ नहीं है। तो इससे पता लगता है कि कवि लोग उस समय कितने सीरियस थे। अब कवि फिर से एक और ऐसी ही बचकानी बात बोलता है। वो बोलता है कि ऐसा क्यों क्यों ना ऐसा किया जाए कि हम सब लोग कोट और पतलून पहनकर अंग्रेज की तरह बन जाएं। अगर ऐसा होगा तो जो भारत दुर्दैव है और उसकी जो सेना है, जो हम जो भारत की दुर्दशा करने वाली है, वो लोग हमें यूरोपियन समझकर छोड़ देंगे। परंतु फिर एक व्यक्ति दूसरा बोलता है कि आप शर्ट पैंट तो पहन लेंगे लेकिन उनके जैसा रंग कहाँ से लाएंगे, तो ये बात भी खारिज हो जाती है। अब देखिए कैसी बचकानी जो बहानेबाजी या फिर किस प्रकार के जो घटिया उपाय संकीर्ण सोच के साथ चल रहे हैं। अब जो दो देशी थे उनमें पहला देशी जो समझदार व्यक्ति है वो यहाँ पहली बार एक समझदारी भरी बात बोलता है कि भाई अंग्रेज़ हमारे ऊपर राज क्यों कर रहे हैं, हम यदि पिछड़े हैं तो क्यों हैं, तो हम कला की उन्नति करें, कला सीखें, विद्या की उन्नति हो, विज्ञान की उन्नति हो। अगर हम इस प्रकार से कार्य करेंगे, इस प्रकार से अगर आगे बढ़ेंगे, स्कूलों में निवेश करेंगे, विद्या में निवेश करेंगे, शिक्षा प्रदान करेंगे लोगों को, तो हो सकता है और यह संभव है कि हम उन्नति करें, हम आगे बढ़ पाएँ। जब इतना सब कुछ चल रहा था तो डिसलॉयल्टी का प्रवेश होता है। अब डिसलॉयल्टी जैसा कि मैंने बोला था एक पुलिस के जैसा आप पात्र इसे समझ सकते हैं। तो डिसलॉयल्टी या फिर एक जो पुलिस की तरह आप उसे समझें कि वो उसका प्रवेश होता है जब ये सभा चल रही थी। अब डिसलॉयल्टी बोलती है कि तुम सब जो राज है, अंग्रेजी राज है, उसके ख़िलाफ़ षड्यंत्र रच रहे हो, उसके ख़िलाफ़ तुम साजिश कर रहे हो, तो इसलिए तुम सबको गिरफ्तार किया जाएगा। तो जब बंगाली बोलता है कि हमारा क्या गुनाह है, हम हम तो ऐसा नहीं बोल रहे कि हम अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ कुछ षड्यंत्र कर रहे हैं या हमने ऐसा कुछ किया हो या सशस्त्र विद्रोह कुछ किया हो, ऐसा नहीं है, कानून नाम की कोई चीज़ है या नहीं है। तो डिसलॉयल्टी बोलती है। अब यहाँ पे फिर से एक व्यंग है इस नाम में ही कि इंग्लिश पॉलिसी एक्ट की हाकिम इच्छा नामक दफ़ा के तहत तुम्हारी गिरफ्तारी हो रही है। मतलब हाकिम इच्छा, मतलब इसका मतलब साफ है कि हाकिम की इच्छा, मतलब अंग्रेजी राज की इच्छा है कि तुम्हें गिरफ्तार किया जाए, इसलिए इंग्लिश पॉलिसी एक्ट के तहत तुम्हें गिरफ्तार किया जाना है और अब तुम कुछ नहीं कर सकते। इसका मतलब साफ है दोस्तों कि उस समय कानून व्यवस्था और कानून नाम की कोई चीज़ नहीं थी और जिसे भी देखो उस समय एक रोलट एक्ट भी फेमस था कि किस प्रकार से सरकार अखबारों का दमन करने के लिए, माफ़ कीजिएगा रोलट एक्ट नहीं, वर्नाकुलर एक्ट था कि प्रेस की स्वतंत्रता को रोकने के लिए किस प्रकार से वर्नाकुलर एक्ट लाई और प्रेस की स्वतंत्रता नहीं थी, जिसे भी सरकार चाहती थी बंद कर देती थी, जेल में डाल देती थी। तो ये इसमें प्रकट होता है। अब छठा अब यहाँ पे एक छठा अंक जो कि आखिरी अंक है इसका, वो आएगा। तो जो भारत नामक जो नायक था वो शुरू में बेहोश हो गया था, वो अभी भी बेहोश है। और भारत भाग्य नाम का एक व्यक्ति, उसका दोस्त, उसे जगाने का प्रयास कर रहा है, पूरी कोशिश कर रहा है कि हे भारत जगो, उठो। फिर भारत भाग्य कहता है कि सुनो भारत, विद्या का सूर्य पश्चिम से उदय हुआ आ रहा है। अब वैसे तो सूरज पूरब से उगता है, परंतु विद्या का सूरज पूरब से। अब यहाँ पे जो जैसा कि हमने बताया, कवि वचन सुधा नामक जो रचना थी उस पर प्रतिबंध लग गया था, तो इस प्रतिबंध से बचने के लिए देखिए इस जो लाइन है इसका कितना खूबसूरती से अंग्रेज़ों के समर्थन में इस्तेमाल किया गया है। लगेगा ऐसा कि अंग्रेज़ों का समर्थन है, परंतु यह कटाक्ष है कि विद्या का सूर्य पश्चिम से उदय हुआ आ रहा है, अंग्रेज़ों का राज पाकर भी नहीं जागे तो कब जागोगे। अब देखो दोस्तों, यहाँ पे एक प्रसंग ये भी है कि जो मुग़ल काल था उसमें काफ़ी मारकाट, काफ़ी अस्थिरता, काफ़ी जीवन की क्षति हुई थी और अंग्रेज़ों का राज पाकर पहली बार देश में कानून का शासन नामक थोड़ी बहुत जो भी कानून का शासन आया तो उससे भारतेंदु अच्छा बता रहे हैं। लेकिन भारत भाग्य अंत में आत्महत्या कर लेता है, क्योंकि जब वो देखता है कि ये देखिए, भारत भाग्य अंत में आत्महत्या कर लेता है क्योंकि उसे लगता है कि अब जो है भारत को वह जगाने में और भारत को उन्नति के राह पर ले जाने में, सही मार्ग पर ले जाने में वो सफल नहीं हो पा रहा है, तो वो आत्महत्या कर लेता है। अब अगर हम बात करें यहाँ पर तो भारत में सुखांत नाटकों की परंपरा रही है जिसका अंत सुख में होता है, लेकिन अब यहाँ पे आत्महत्या के साथ में हो रहा है और किसी भी प्रकार की देश की उन्नति की किसी भी प्रकार का कोई आ, हम बोलें कि कोई राह नज़र नहीं आती, कोई उम्मीद की किरण नज़र नहीं आती, तो दुखांत नाटक यहाँ पर देखने को मिलता है। तो एक तो हम बोल सकते हैं कि पश्चिम के जो नाटक परंपरा थी उसका भारतेंदु पर प्रभाव था। दूसरा कि भारतेंदु किसी भी प्रकार का कोई नकली समाधान नहीं देना चाहते थे। उस समय भारत की स्थिति ऐसी थी कि अंग्रेज़ों से बचने का या उस समय जो चुनौतियाँ थी उनके पूर्ण समाधान का कोई भी रास्ता नज़र नहीं आ रहा था, तो भारतेंदु ने यथास्थिति को ही दिखाना उचित समझा और उसी स्थिति, उसी अकर्मण्यता, उसी कटाक्ष या व्यंग्य का इस्तेमाल करते हुए भारतवासियों की चेतना की कम से कम उन्हें यह आभास हो सके कि भारत देश जो पहले गौरवपूर्ण था आज उसकी स्थिति कैसी हो गई है, यह समझाने के लिए उन्होंने इसे दुखांत रखा। अब दोस्तों, जब आधुनिक भारत का हम इतिहास पढ़ते हैं तो गोखले का एक कथन है, विपिन चंद्रा में गोखले का एक कथन है कि जब लोग उनसे बोलते हैं, शुरुआती जब कांग्रेस की स्थापना होती है, गोखले का काल आता है गांधी जी से पहले, तो लोग उनसे बोलते हैं कि आप लोगों को जोड़ नहीं पा रहे हैं, आप अकर्मण्य हो चुके हैं, कांग्रेस बिल्कुल भी देश के लिए कुछ भी नहीं कर पा रही है। तो उस समय गोखले बोलते हैं कि हमारा कुछ नहीं करना ही हमारी सफलता है, क्योंकि देश को पता लग रहा है कि कांग्रेस नामक एक संस्था बनती जा रही बन रही है और उन्हें कम से कम ये एहसास हो रहा है, वो राजनीतिक रूप से जागृत हो रहे हैं, कम से कम ये एहसास हो रहा है कि हम गुलाम हैं, वरना पहले तो ऐसे था कि उन्हें पता ही नहीं लगता था। तो इसी तरीके से भारतेंदु का जो उद्देश्य है वो सिर्फ इतना है कि लोगों में राष्ट्रीय चेतना का प्रसार हो सके, लोगों को छोटी-छोटी बातें कि हमारा देश कैसे बाहर जा रहा है, कैसे हम पर बाहर के लोग राज कर रहे हैं, ये पता लग सके। तो यह सब वो बताना चाहते हैं। अब देखो दोस्तों, अगर नाटक की हम अंत में जो अंतिम पड़ाव पर एक तरह से हैं, अगर हम नाटक की प्रासंगिकता पर बात करना चाहें तो आज भी आलस्य, मदिरा जैसी चीज़ें हैं जो आज भी हमारे समाज में बनी हुई है, सांप्रदायिकता आज भी हमारे समाज में है, आज भी कई बार राष्ट्रवाद का राग अलापा जाता है और पहले हम राजनीतिक रूप से गुलाम थे, परंतु आज भी आर्थिक सामाजिक असमानता देश में बनी हुई है, जाति व्यवस्था देश में आज भी है। तो इस प्रकार से कई मुद्दे हैं जो आज भी जिनका उत्तर दिया जाना बाकी है, आज भी उन्हें समाधान किया जाना बाकी है। तो भारतेंदु का नाट माफ सॉरी तो भारतेंदु का नाटक जिस तर, तरह से उस समय आज से सौ वर्ष से भी अधिक पहले प्रासंगिक था, आज भी काफ़ी प्रासंगिक है और यह हमें बताता है कि स्वतंत्रता संग्राम में या फिर जो भी किसी राजनीतिक गतिविधि को चलाने में किसी कवि का क्या उद्देश्य होता है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको ये नाटक समझ में आया होगा और अगर दोस्तों को अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और वीडियो को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि ऐसा करने से दोस्तों मुझे पता लगता रहेगा कि आपको चीज़ें समझ आ रही है, आपको चीज़ें पसंद आ रही है और इससे हमें आगे काम करने के लिए मोटिवेशन मिलेगा। तो अभी के लिए इतना ही, thank you very much.